हेलो दोस्तों नमस्कार, K P Teacher ACADEMY में आपका हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूँ स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। दोस्तों हम सीडीपी बाल विकास शिक्षा शास्त्र का थर्टी क्वेश्चन का जबरदस्त सेशन लगाएंगे जो कि सीटेट परीक्षा में आपकी बहुत ही हेल्प करेगा। दोस्तों यह सेशन थर्टी क्वेश्चन का सेशन होता है जो कि हम पर डे लगाते हैं, वही MOCK TEST SERIES का सेशन चल रहा है। तो आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे, पियाजे द्वारा प्रतिपादक संज्ञानात्मक विकास की अवस्था नहीं है। ए है संवेदी प्रेरक, बी है औपचारिक सक्रियात्मक, सी है अनौपचारिक सक्रियात्मक, डी है अमूर्त सक्रियात्मक। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि पियाजे द्वारा प्रतिपादक प्रतिपादित संज्ञानात्मक विकास का या विकास की अवस्था नहीं है। तो क्वेश्चन नहीं है पूछा गया है और इसी का अकॉर्डिंग हमें आंसर देना है। तो पियाजे जी ने जो संज्ञानात्मक विकास की अवस्था दी है वो संवेदी प्रेरक हैं, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था है, मूर्त अवस्था है, और जो नहीं है वो हमारी अनौपचारिक अवस्था नहीं होगा। तो आंसर करेक्ट होगा हमारे यहाँ पे सी, अनौपचारिक संक्रियात्मक अवस्था नहीं है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। वीडियो को लाइक करते रहें, साथ ही साथ में शेयर करें दोस्तों के साथ में, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षा मनोविज्ञान अध्यापकों की तैयारी के अनुसार शिक्षा है, यह कथन है रूसो का ए के अकॉर्डिंग, बी है स्पेंसर का, सी है स्किनर का, डी है वुडवर्थ का। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। तो क्वेश्चन में कथन पूछा गया कि शिक्षा मनोविज्ञान अध्यापकों की तैयारी के लिए अनुसार शिक्षा है, यह कथन किसने दिया, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो इसका अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारे यहाँ पे स्किनर जी के द्वारा यह कथन दिया गया है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वृद्धि और विकास है, ए एक दूसरे के समान, बी है एक दूसरे के पूरक, सी है एक दूसरे के विरोधी, डी है उपयुक्त सभी। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। इस प्रकार क्वेश्चन सीटेट में भी काफी पूछे जाते हैं। तो ये क्वेश्चन पूछा गया कि वृद्धि और विकास किस प्रकार से हैं, ऐसे क्वेश्चन को समझेंगे। जैसे बात करते हैं वृद्धि और विकास एक दूसरे के पूरक हैं, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारे यहाँ पे बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में। बालक के समाजीकरण का प्राथमिक स्तर या घटक है, ए है खेल का मैदान, बी है परिवार, सी है विद्यालय, डी है समाज। तो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि बालक के समाजीकरण का प्राथमिक स्तर या घटक क्या है। तो इसके अकॉर्डिंग हम बात करते हैं बालक का समाजीकरण का जो विकास है या समाजीकरण की जो प्रक्रिया होती है सबसे पहले वो हमारी परिवार से स्टार्ट हो जाती है। तो इसका अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट होगा हमारे यहाँ पे बी, परिवार से। अगला क्वेश्चन देखेंगे, संवेगों को छिपाने या छिद्म रूप से अभिव्यक्त करने की प्रवृत्ति विकसित होती है। ए है शैशवावस्था में, बी है बाल्यावस्था में, सी है किशोरावस्था में, डी है प्रौढ़ावस्था में। तो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि संवेगों को छिपाने या छिद्म रूप से अभिव्यक्त करने की प्रवृत्ति विकसित होती है किस अवस्था में, इस प्रकार से क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो बात करती है संवेगों को छिपाने व छिद्म रूप से अभिव्यक्ति करने की जो प्रवृत्ति विकसित होती है वह है किशोर अवस्था में। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बालक की किस अवस्था में उसका शारीरिक, मानसिक, सामाजिक और संवेगात्मक विकास पूर्ण रूप से हो जाता है? ए है शैशवावस्था, बी है बाल्यावस्था, सी है किशोरावस्था, डी है प्रौढ़ावस्था। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि बालक की किस अवस्था में उसका शारीरिक, मानसिक, सामाजिक और संवेगात्मक विकास पूरी रूप से या पूर्ण रूप से हो जाता है? तो इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा किशोर अवस्था में पूर्ण रूप से हो जाता है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ में चैनल को शेयर करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्य विकास से संबंधित नहीं है? ए है विकास आंतरिक होता है, बी है विकास एक निश्चित क्रम में या क्रम होता है, सी है विकास का सटीक मापन असंभव है, डी है विकास कुछ समय बाद रुक जाता है। तो क्वेश्चन पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्य विकास से संबंधित नहीं है। क्वेश्चन नहीं में पूछा गया है और इसी के अकॉर्डिंग हमें आंसर देना है कि तीन ऑप्शन पॉजिटिव में और एक नेगेटिव में होगा, वही हमारा क्वेश्चन आंसर होगा जो नेगेटिव में होगा। तो जैसे कि बात करते हैं हमारा विकास आंतरिक होता है, करेक्ट बात है, ये आंतरिक होता है। और इसके अकॉर्डिंग जैसे बात करती हैं विकास एक निश्चित क्रम में होता है, बिल्कुल निश्चित क्रम होता है, शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था, इस तरीके से होता है। विकास का सटीक मापन असंभव है, बिल्कुल सही बात है, विकास का हम सटीक मापन नहीं कर सकते हैं। विकास कुछ समय बाद रुक जाता है, ये हमारा नहीं होता है। विकास हमेशा चलता रहता है या कभी धीमा हो जाता है और कभी तेज हो जाता है, मगर रुकता नहीं है। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा करेक्ट, विकास कुछ समय बाद रुक जाता है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वर्तमान शिक्षा प्रणाली सफल या असफल रही है? ए है बालकों की तार्किक क्षमता के मूल्यांकन में, बी है शिक्षण की व्यवहारिक उपयोगिता के मूल्यांकन में, सी है शिक्षण के दौरान प्राप्त जीवन के व्यवहारिक अनुभवों के मूल्यांकन में, डी है उपरोक्त में से उपयुक्त सभी में मूल्यांकनों में। तो काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन को एक और समझेंगे अच्छी तरह से। तो जैसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि वर्तमान शिक्षा प्रणाली असफल रही है या क्यों रही है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं, वर्तमान शिक्षा प्रणाली या परीक्षा प्रणाली इसलिए असफल रही है क्योंकि बालकों की तर्क शक्ति की क्षमता के मूल्यांकन में और शिक्षण की व्यवहारिक उपयोगिता के मूल्यांकन में और शिक्षण के दौरान प्राप्त जीवन के व्यवहारिक अनुभव के मूल्यांकन में, इससे क्या ये कनेक्टिविटी नहीं होती है। इसी के अकॉर्डिंग हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा उपयुक्त सभी मूल्यांकनों में। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे वीडियो आपको मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे, प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक जीन पियाजे के अनुसार ज्ञानेंद्रियों का विकास किस अवस्था में होता है? ए है वैचारिक क्रिया अवस्था, बी है संवेदनात्मक स्थिति अवस्था, सी है विवेचना रहित विचार अवस्था, डी है संकल्पना एवं प्रत्यात्मक कारक विचारों की तैयारी अवस्था। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक जीन पियाजे के अनुसार ज्ञानेंद्रियों का विकास किस अवस्था में होता है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे हम बात करते हैं संवेदनात्मक स्थिति अवस्था में ज्ञानेंद्रियों का विकास होता है, तो आंसर करेक्ट होगा इसका अकॉर्डिंग हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस अवस्था में संवेगों की स्थिरता या अस्थिरता सर्वाधिक होती है? ए है शिशु अवस्था, बी है बाल्यावस्था, सी है किशोरावस्था, डी है प्रौढ़ावस्था। तो क्वेश्चन पूछा जाए कि किस अवस्था में संवेगों की अस्थिरता सर्वाधिक होती है? तो जैसे कि हम बात करते हैं शिशु अवस्था में संवेगों की अस्थिरता सबसे ज्यादा होती है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सिगमंड फ्रायड के अनुसार किस अवस्था में बालक में आत्मनैतिकता का आरंभ हो जाती है? ए है एक से पांच वर्ष, बी है छह से ग्यारह वर्ष, सी है दो से छह वर्ष, डी है ग्यारह से सोलह वर्ष। काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा कि सिगमंड फ्रायड के अनुसार किस अवस्था में बालक में आत्मनैतिकता आरंभ हो जाती है? तो जैसे कि बात बात, बात करते हैं कि बालक में आत्मनैतिकता आरंभ हो जाती है, वह अवस्था है जो कि 6 से 11 वर्ष की होती है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्रयोगात्मक विधि को व्यवहारिक प्रयोग के रूप में प्रारंभ करने वाले मनोवैज्ञानिक हैं। A B F Skinner, B A J L Moreno, C A William Wundt, D A Herbart. तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि प्रयोगात्मक विधि को व्यवहारिक प्रयोग के रूप में प्रारंभ करने वाले मनोवैज्ञानिक कौन से हैं। इस प्रकार से क्वेश्चन को समझेंगे। तो जैसे कि हम बात करते हैं जे एल मोरो प्रारंभ करने वाले मनोवैज्ञानिक विधि के या प्रयोगात्मक विधि को व्यवहार के रूप में प्रयोग करने वाले वैज्ञानिक हैं। तो आंसर करेक्ट रहेगा इसके अकॉर्डिंग हमारा, माफ कीजिएगा थोड़ा सा देखने में मिस्टेक होगी, प्रयोगात्मक विधि को व्यवहारिक रूप में या प्रयोग करने वाले विलियम वुंट हैं। तो आंसर करेक्ट रहेगा इसके अकॉर्डिंग हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अधिगम के सिद्धांत एवं उनके प्रवर्तकों का कौन सा युग्म सुलेमित नहीं है। क्वेश्चन नहीं पूछा गया है। ए देखेंगे, अन्वेषण का सिद्धांत जेरोम एस ब्रूनर, बी है शाब्दिक अधिगम प्राप्त अधिगम का सिद्धांत आशुवेल, सी है प्राकृतिक दशा क्षेत्र सिद्धांत कुर्ट लेविन या कर्ट लेविन, डी है अनुकरण सिद्धांत या क्लार्क एल हल। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अधिगम के सिद्धांत एवं उनके प्रतिवर्तकों का कौन सा युग्म सुलेमित नहीं है या जोड़ा मेल नहीं है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं प्राकृतिक दशा क्षेत्र सिद्धांत कुर्ट लेविन के अनुसार सुलेमित नहीं है, तो यही हमारा ये है, माफ कीजिएगा, और अनुकूलन सिद्धांत क्लार्क हेलन का नहीं है, तो यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है। कथन को असत्य पूछा गया है। तो ए चिंतन के अंतर्गत समस्या के विभिन्न पहलुओं को एक साथ संयोजित किया जाता है। बी है चिंतन में गत अनुभूति समृद्ध होती है। सी है चिंतन की प्रक्रिया में प्रयत्न तथा भूल की प्रक्रिया नहीं होती है। डी है भाषा चिंतन का एक महत्वपूर्ण अंग है। तो कथन असत्य पूछा गया है, असत्य कथन को हमें छांटना है, तो इसका अकॉर्डिंग हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा चिंतन की प्रक्रिया में प्रयत्न व भूल की प्रक्रिया नहीं होती है, जबकि होती है, यही हमारा आंसर is correct हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अनुभाविक अधिगम है। ए है बालक के अनुभव के माध्यम से गठित अधिगम, बी है वैज्ञानिक प्रयोग द्वारा प्राप्त ज्ञान, सी है अध्यापक के शिक्षण से प्राप्त अधिगम, डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा जाए कि अनुभाविक अधिगम क्या है, इस प्रकार से क्वेश्चन समझाएंगे। तो जैसे कि हम बात करते हैं अनुभाविक अधिगम जो कि बालक के अनुभव के माध्यम से गठित अधिगम होता है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे। वीडियो को लाइक करते हैं, साथ साथ में शेयर करते हैं दोस्तों के साथ में, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे, सृजनात्मक चिंतन द्वारा किस प्रकार का तर्क अधिगम प्रयोग किया जाता है? ए निगमनात्मक तर्क, बी ए आगमनात्मक तर्क, सी ए सदृशवासी बातचीत तर्क, डी ए आलोचनात्मक तर्क। तो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि सृजनात्मक चिंतन द्वारा किस प्रकार का तर्क अधिक प्रयोग में लाया जाता है या किया जाता है, इस प्रकार से क्वेश्चन समझेंगे। तो जैसे कि बात करते हैं सृजनात्मक चिंतन तर्क द्वारा जो प्रयोग में लाया जाता है वह सबसे अधिक है आगमनात्मक तर्क। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारा यहाँ पे बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस मनोवैज्ञानिक के द्वारा आगमनात्मक तर्क या विधि खोज और अनुसंधान की विधि है? ए है कुप्पुस्वामी, बी है मन, डी है भाटिया, डी है डीवी। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि किस मनोवैज्ञानिक के अनुसार आगमनात्मक विधि खोज और अनुसंधान की विधि है? तो इसका अकॉर्डिंग हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा सी, भाटिया के द्वारा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किन परीक्षणों से व्यक्ति की किसी व्यक्ति, वस्तु, संस्था या आदर्श के प्रति अभिवृत्ति का पता चलता है? ए अभिवृत्ति परीक्षण, बी ए निर्धारण परीक्षण, सी ए अभिरुचि परीक्षण, डी ए निष्पत्ति परीक्षण। तो जैसे क्वेश्चन पूछा है कि किन परीक्षणों से व्यक्ति की किसी व्यक्ति, वस्तु, संस्था या आदर्श के प्रति अभिवृत्ति का पता चलता है? तो इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा अभिवृत्ति परीक्षण। तो ए आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, छात्रों द्वारा ग्रहण किए गए ज्ञान और कौशल का पता किस परीक्षण द्वारा लगाया जा सकता है? ए अभिवृत्ति परीक्षण, बी ए निर्धारण परीक्षण, सी ए निष्पत्ति परीक्षण, डी ए अभिरुचि परीक्षण। तो क्वेश्चन बुलाया कि छात्रों द्वारा ग्रहण किए गए ज्ञान और कौशलों का पता किस परीक्षण द्वारा लगाया जा सकता है या जाता है? तो इसका अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारे यहाँ पे निष्पत्ति परीक्षण के द्वारा पता लगाया जा सकता है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मानसिक विकास का परिणाम होता है। ए है बालक की याद करने की योग्यता में वृद्धि, बी है बालक की सामाजिकता में विकास, सी है बालक के द्वारा स्वानुभवों द्वारा लाभ प्राप्ति की योग्यता, डी है उसकी सामान्य योग्यता में वृद्धि। तो क्वेश्चन पूछा है कि मानसिक विकास परिणाम होता है, तो इसका अकॉर्डिंग आंसर क्या हो जाएगा? बालक के द्वारा स्वानुभवों द्वारा लाभ प्राप्ति की योग्यता, तो आंसर हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। मंद बुद्धि बालक की बुद्धि लब्धि होती है। ए है एक सौ तीस से कम, बी है एक सौ तीस से अधिक, सी है साठ से अधिक, डी है सत्तर से कम। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि मंदबुद्धि बालक की बुद्धि लब्धि किस प्रकार की होती है। तो बुद्धि लब्धि के बारे में पूछा गया है मंदबुद्धि बालक के बारे में। तो इसे बात करती है मंदबुद्धि बालक की बुद्धि लब्धि सत्तर से कम होती है, तो आंसर करेक्ट रहेगा डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षण सामग्री केवल दृश्य सामग्री है? ए है टेप रिकॉर्डर, बी है रेडियो, सी है चार्ट, डी है टेलीविजन। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षण सामग्री केवल दृश्य सामग्री के बारे में पूछा गया है, दृश्य सामग्री है। तो इसके अकॉर्डिंग हम दृश्य मतलब देख सकते हैं उसके बारे में पूछा गया है, केवल देखकर ही उसे कामें कर सकते हैं या उससे पढ़ सकते हैं या अधिगम कर सकते हैं, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं दृश्य सामग्री हमारी है चार्ट, क्योंकि चार्ट को सिर्फ देख के ही सीखा जा सकता है, टेप रिकॉर्डर सुनकर सीख सकते हैं, रेडियो से भी सुनकर सीख सकते हैं और टेलीविजन से, दोनों दृश्य और श्रव्य सामग्री में आ जाती है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारे यहाँ पे सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। मूल्यांकन के संदर्भ में ब्लू प्रिंट क्यों तैयार करते हैं? ए है मूल्यांकन हेतु, बी है प्रश्न पत्र निर्माण की योजना बनाने हेतु, सी है दिखावे के लिए, डी है परीक्षा के लिए। तो क्वेश्चन पूछा है कि मूल्यांकन के संदर्भ में ब्लूप्रिंट क्यों तैयार किया जाता है या करते हैं, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि, तो इसको अकॉर्डिंग बात करती है प्रश्न पत्र निर्माण की योजना बनाने हेतु ब्लूप्रिंट तैयार किया जाता है। तो आंसर करेक्ट रहेगा हमारा यहाँ पे बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। छात्रों के अध्ययन करने का सर्वोच्चतम साधन है। ए है परीक्षण परिणाम, बी है मूल्यांकन प्रपत्र, सी है संचयी आलेख प्रपत्र, सी है उपयुक्त सभी। तो क्वेश्चन पूछा कि छात्रों के अध्ययन करने का सर्वोच्चतम साधन है, यह क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो बात करते हैं यहाँ पे संचयी अवलेख प्रपत्र सबसे अच्छा साधन है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा सी।
अगला क्वेश्चन देखेंगे। वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ में शेयर करते हैं दोस्तों के साथ में, चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन प्रेस कर लें जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे, कक्षा कक्ष में विद्यार्थियों के अधिगम का उच्च स्तर बनाए रखने के लिए आवश्यक है कि ए कक्षा कक्ष में विद्यार्थियों को अधिकाधिक अनौपचारिक अंतःक्रिया के अवसर प्रदान किए जाएं, बी है कक्षार्थियों को श्रुतलेख लिखवाना चाहिए, सी है कक्षा कक्ष में गृह कार्य करने को कहना चाहिए, डी है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन पूछा कि कक्षा कक्ष में विद्यार्थियों के अधिगम का उच्च स्तर बनाए रखने के लिए क्या आवश्यक है। तो जैसे कि हम बात करती हैं कक्षा कक्ष में विद्यार्थियों के अधिगम को उच्च स्तर बनाए रखने के लिए कक्षा कक्ष में विद्यार्थियों को अधिकाधिक अनौपचारिक अंतःक्रिया के अवसर प्रदान किए जाएं, ये सबसे उच्च स्तर होगा। तो आंसर करेक्ट रहेगा हमारे यहाँ पे ए। तो यहाँ पे एक टैग बढ़ाया हुआ है, यहाँ पे अवसर प्रदान करना, ये हमारा पॉजिटिव है। जैसे कि आपको ऑप्शन मिल जाए तो 99% केस में हमारी आंसर देती है, जैसे कि यहाँ पे दिया गया है ए में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बिग व हंट अनुसार की विशेषताओं को सर्वोत्तम रूप से व्यक्त करने वाला एक शब्द है। परिवर्तन। परिवर्तन शारीरिक, सामाजिक और मनोवैज्ञानिक होता है। ए है शैशवावस्था, बी है बाल्यावस्था, सी है किशोरावस्था, डी है प्रौढ़ावस्था। तो क्वेश्चन बोला कि बिग व हंट के अनुसार की विशेषताओं को सर्वोत्तम रूप से व्यक्त करने वाला एक परिवर्तन है। परिवर्तन शारीरिक, सामाजिक और मनोवैज्ञानिक होता है, कौन सी अवस्था में, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करते हैं इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर करेक्ट होना चाहिए, किशोर अवस्था में इस प्रकार की परिवर्तन होता है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारे यहाँ पे सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में एक अध्यापक को निम्नलिखित में से किस दायित्व को पूरा करने या करने होगा? ए विद्यालय में नियमित रूप से समय पर उपस्थित होना, बी ए पाठ्यक्रम का संचालन कर पूरा करना होगा, सी ए संपूर्ण पाठ्यक्रम को निर्धारित समय पर पूरा करना होगा, डी ए उपयुक्त सभी। तो क्वेश्चन में राइट टू एजुकेशन से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया है कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में एक अध्यापक को निम्नलिखित में से किस दायित्व को पूरा करना होगा, यह क्वेश्चन में पूछा गया है।
तो इसका अकॉर्डिंग हम बात करते हैं, एक अध्यापक को विद्यालय में नियमित रूप से समय पर उपस्थित होना, पाठ्यक्रम का संचालन करना या उसे पूरा करना और संपूर्ण पाठ्यक्रम को निर्धारित समय पर पूरा करना होगा। यह सारी चीजें राइट टू एजुकेशन 2009 में कही गई है। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा डी, उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, एनसीएफ 2005 में कला शिक्षा को विद्यालय में जोड़ने का उद्देश्य है। ए है सांस्कृतिक विरासत की प्रशंसा करना, बी है छात्रों के व्यक्तित्व और मानसिक स्वास्थ्य को विकसित करना, सी है ए और बी दोनों सही है, डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा है कि एनसीएफ 2005 में कला शिक्षा को विद्यालय में जोड़ने का उद्देश्य क्या है। इस प्रकार से क्वेश्चन को समझेंगे। तो जैसे कि बात करते हैं एनसीएफ 2005 में कला शिक्षा को जोड़ने का उद्देश्य है कि सांस्कृतिक विरासत की प्रशंसा करना और छात्रों के व्यक्तित्व और मानसिक स्वास्थ्य को विकसित करना। तो आंसर is the correct है, इसका अकॉर्डिंग ए और बी दोनों सही हैं, तो आंसर हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षक की सबसे मुख्य जिम्मेदारी है। ए है कठोर अनुशासन बनाए रखना, बी है विद्यार्थियों की विभिन्न अधिगम शैलियों के अनुसार सीखने के मौके उपलब्ध कराना, सी है पाठ्य योजना तैयार करना और उसके अनुसार पढ़ाना, डी है यथासंभव क्रियाकलापों का आयोजन करना। तो जैसे क्वेश्चन पूछा गया है कि शिक्षक की सबसे मुख्य भूमिका क्या है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे बात करते हैं शिक्षक की जो मुख्य भूमिका है या जिम्मेदारी है वह है कि विद्यार्थियों की विभिन्न अधिगम शैलियों के अनुसार सीखने के मौके उपलब्ध करवाना। तो आंसर करेक्ट रहेगा इसका अकॉर्डिंग हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, एक शिक्षक की नियुक्ति संदूर गांव में की जाती है जहां पर ग्रामवासी अशिक्षित हैं और विद्यालय भवन एवं पेयजल का भी अभाव है। गांव में कार्य करने में सबसे बड़ी बाधा है। ए है विद्यालय भवन का अभाव, बी है अशिक्षित माता पिता, सी है समस्या समाधान हेतु प्रेरणा का अभाव, डी है पेयजल सुविधा का अभाव। काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा है कि एक शिक्षक की नियुक्ति सदूर गांव में की जाती है जहां पर ग्रामवासी अशिक्षित हैं और विद्यालय भवन में पेयजल की व्यवस्था भी नहीं है या अव्यवस्था का अभाव है। तो गांव में कार्य करने में सबसे बड़ी बाधा क्या होगी, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं, इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर करेक्ट होना चाहिए, समस्या समाधान हेतु प्रेरणा का अभाव होगा, क्योंकि हमें वहां पे समस्या को समाधान करना है और ये नहीं देखना कि यहाँ पे कि पेयजल की व्यवस्था नहीं है या वहाँ पे भवन किस प्रकार का है। वहाँ पे सबसे बड़ा जो समस्या समाधान करना होगा वो होगा हमारा पे ग्रामवासी अशिक्षित हैं और उनके अकॉर्डिंग हमें वहाँ पे समझाना होगा कि बच्चों को किस तरीके से पढ़ाना है या वहाँ पे विद्यालय भेजना है। तो ये हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा सी। तो दोस्तों सेशन हमारा यहीं पे समाप्त होता है, मिलते हैं अगले सेशन में। तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।